नमस्कार, akadigitalacademy में आप सबका स्वागत है। हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने पर्यटन श्रेणी में समग्र विकास के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार प्राप्त किया है? निम्नलिखित में से किस राज्य ने पर्यटन श्रेणी में समग्र विकास के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार प्राप्त किया है? A option Assam, B Andhra Pradesh, C Jharkhand, D Goa. तो राइट आंसर है आंध्र प्रदेश। हाँ, आंध्र प्रदेश को पर्यटन श्रेणी में समग्र विकास के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार मिला है। आंध्र प्रदेश को पर्यटन श्रेणी में समग्र विकास के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार मिला है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने विभिन्न श्रेणियों में राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार प्रदान किए। आंध्र प्रदेश को पर्यटन श्रेणी में समग्र विकास के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार मिला है, जबकि गोवा और मध्य प्रदेश में एडवेंचर श्रेणी में संयुक्त विजेता थे। देखिए, गोवा और मध्य प्रदेश को एडवेंचर श्रेणी में संयुक्त विजेता का पुरस्कार मिला है, जबकि जबकि आपको आंध्र प्रदेश को पर्यटन श्रेणी में समग्र विकास के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार मिला है। किनके द्वारा? एम एम वेंकैया नायडू, हमारे जो उपराष्ट्रपति हैं उनके द्वारा। तो हमारे उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने विभिन्न श्रेणियों में राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार प्रदान किए। आंध्र प्रदेश को पर्यटन श्रेणी में समग्र विकास के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार मिला है, जबकि गोवा और मध्य प्रदेश में एडवेंचर श्रेणी में संयुक्त विजेता थे। दूसरा प्रश्न है, भोपाल मेट्रो का नाम के नाम पर रखा जाएगा। ए ऑप्शन है Vikramaditya, B Raja Bhoj, C Kalidas, D Prithviraj Chauhan. Right answer है राजा भोज। तो भोपाल मेट्रो का नाम राजा भोज के नाम पे रखा जाएगा। भोपाल मेट्रो का नाम राजा भोज के नाम पे रखा जाएगा और इसे क्या बोला जाएगा? इसे भोज मेट्रो बोला जाएगा। देखिए, भोपाल मेट्रो का नाम भारतीय राजा राजा भोज के नाम पर रखा जाएगा और इसे भोज मेट्रो कहा जाएगा और इसे भोज मेट्रो कहा जाएगा। भोपाल और इंदौर के मेट्रो रेल नेटवर्क का पहला चरण 2023 तक चालू होगा। भोपाल और इंदौर के मेट्रो रेल नेटवर्क का पहला चरण 2023 तक चालू हो जाएगा। प्रश्न तीन, हाल ही में डब्ल्यूपीपी की रैंकिंग के अनुसार देश का मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड किसे घोषित किया गया है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में डब्ल्यूपीपी की रैंकिंग के अनुसार देश का मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड किसे घोषित किया गया है? HDFC, Kotak Mahindra bank, Asian paint या एलआईसी? देखिए, एचडीएफसी को एचडीएफसी को डब्ल्यूपीपी की रैंकिंग के अनुसार देश का मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड घोषित किया गया है और ये लगातार छठवें साल है और ये लगातार छठवें साल इसे मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड, छठवें साल मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड <coughs> का अवार्ड प्राप्त है। ठीक है, तो हाल ही में डब्ल्यूपीपी के रैंकिंग के अनुसार देश का मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड किसे घोषित किया गया है? एचडीएफसी को। लगातार छठवें वर्ष एचडीएफसी देश का मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड बन गया है। एचडीएफसी मतलब housing development finance corporation. HDFC मतलब हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉर्पोरेशन। इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौरानवे में। एचडीएफसी की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौरानवे में। एचडीएफसी की स्थापना कब हुई थी? एचडीएफसी की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौरानवे में। इसका मुख्यालय कहाँ है? महाराष्ट्र में। इसका मुख्यालय कहाँ है? मुंबई महाराष्ट्र में। इसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। ठीक है, एचडीएफसी BANK के प्रेजेंट एमडी का नाम क्या है? आदित्यपुरी। एचडीएफसी BANK के प्रेजेंट एमडी का नाम क्या है? आदित्यपुरी। डब्ल्यूबीपी दुनिया का लार्जेस्ट एडवर्टाइजिंग कंपनी है। डब्ल्यूबीपी क्या है? दुनिया का लार्जेस्ट एडवर्टाइजिंग कंपनी है। प्रश्न चार, नीति आयोग द्वारा जारी स्कूल एजुकेशन क्वालिटी इंडेक्स में टॉप स्थान जिस राज्य को मिला है वो राज्य कौन है? नीति आयोग द्वारा जारी स्कूल एजुकेशन क्वालिटी इंडेक्स में टॉप स्थान जिस राज्य को मिला है वो राज्य कौन है? बिहार, गोवा, दिल्ली, केरला। तो राइट आंसर है Kerala. Kerala is the right answer. तो केरला को नीति आयोग द्वारा जारी स्कूल एजुकेशन क्वालिटी इंडेक्स में टॉप स्थान मिला है। केरला को नीति आयोग द्वारा जारी स्कूल एजुकेशन क्वालिटी इंडेक्स में टॉप स्थान मिला है। प्रश्न पांच, अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस जिस दिन को मनाया जाता है वो कौन सा दिन है? दो अक्टूबर, एक अक्टूबर, आठ अक्टूबर या थर्टी सितंबर। तो अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस कब मनाया जाता है? एक अक्टूबर को मनाया जाता है। ये अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस किस दिन को मनाया जाता है? किस दिन को मनाया जाता है? एक अक्टूबर को मनाया जाता है। एक अक्टूबर को, एक अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस जिस दिन को मनाया जाता है वो दिन कौन सा है? अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस जिस दिन को मनाया जाता है वो कौन सा दिन है? दो अक्टूबर, बी एक अक्टूबर, सी आठ अक्टूबर, डी तीस सितंबर। देखिए एक अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस मनाया जाता है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? एक अक्टूबर। एक अक्टूबर, एक अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस मनाया जाता है। Lal Bahadur Shastri Jayanti, birthday of Lal Bahadur Shastri ji का कब है? दो अक्टूबर, एक अक्टूबर, आठ अक्टूबर, थर्टी सितंबर। देखिए दो अक्टूबर एक खास दिन है, इंडिया के लिए खास दिन है, क्योंकि यहाँ दो अक्टूबर को ना सिर्फ महात्मा गांधी का जयंती है जबकि लाल बहादुर शास्त्री जी का भी जयंती दो अक्टूबर को ही है। तो लाल बहादुर शास्त्री जी की जयंती कब है? राइट आंसर क्या होगा? Option A, option A.
Option A right answer होगा। लाल बहादुर शास्त्री जी का जन्म दिवस कब है? जन्म दिवस कब है? तो दो अक्टूबर। प्रश्न आठ, जिस देश ने हाल ही में अंडर 18 सैफ फुटबॉल चैंपियनशिप 2019 का खिताब जीत लिया है, वो कौन सा देश है? जिस देश ने हाल ही में अंडर 18 सैफ सैफ फुटबॉल चैंपियनशिप 2019 का खिताब जीता जीता है, वो कौन सा देश है? Italy, B USA, C Russia, D India. तो राइट आंसर क्या होगा? क्या होगा? हाँ भाई, India. D option, D is the right option. India ने इंडिया ने हाल ही में अंडर 18 सैफ फुटबॉल चैंपियनशिप 2019 का खिताब जीता है। जी हाँ, इंडिया ने हाल ही में अंडर 18 सैफ फुटबॉल चैंपियनशिप 2019 का खिताब जीत लिया है। धन्यवाद।